स्वर्णिम सप्ताह से गुजरा सप्ताह jharkhand में स्वर्णिम सप्ताह के रूप में याद किया जाएगा। jharkhand की बेटियों ने गोल्ड मेडल की झड़ी लगा दी है। शुरुआत रेसलिंग में चंचला कुमारी ने की और तीरंदाजी में 4 स्वर्ण पदक जीतकर jharkhand की तीरंदाज बेटियां दीपिका कुमारी, अंकित भगत और कोमेलिका बारी ने सोने की झड़ी लगा दी। रिपोर्ट को देखिए।
corona संक्रमण से थका हारा jharkhand उस वक्त मुस्कुरा उठा जब ओरमांझी के बेहद गरीब घर की रेसलर बेटी चंचला कुमारी ने बुडापेस्ट हंगरी में आयोजित होने वाली विश्व कप प्रतियोगिता के लिए क्वालिफाई करते हुए स्वर्ण पदक जीता। इस छोटी सी बच्ची ने बहुत संघर्ष के बाद खेल के जगत में अपनी पहचान बनाई है।
हम लोग यूज कर रहे हैं और जो हमने लड़के भी बुलाए हैं वो सारे लड़के और लड़कियां नेशनल मेडलिस्ट हैं अपनी अपनी वजन की। तो सारे टफ फाइट टफ बच्चे आए हैं और वो टफ बच्चों से उसका फाइट हो रहा है। और बाकी जो भी कमी है हम लोग 3 कोच 4 कोच लगे हुए हैं और सारा कमी को दूर कर रहे हैं कि उसको कुछ चीज़ का भी कमी यहाँ पे ना हो।
ग्राउंड पे आ जाती हूँ और फिर प्रैक्टिस करके और प्रैक्टिस करने के बाद ब्रेकफास्ट मिलती है, फिर रेस्ट करनी होती है, फिर लंच के टाइम लंच कर लिया, फिर शाम की ट्रेनिंग जो सर लोग रखते हैं वो टाइम पे प्रैक्टिस करनी होती है। बस में ट्रायल होना था दिल्ली में, वहाँ भी कोचेस लेके गए और वहाँ भी कोचेस ने ये कराया और फिर वर्ल्ड चैम्पियनशिप के लिए मेरा ट्रायल हुआ, उसमें सिलेक्शन हो गई।
रविवार का दिन था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में एक ऑटो रिक्शा चालक शिव नारायण महतो की चर्चा की, जो गोल्डन गर्ल दीपिका कुमारी के पिता हैं। पिता ने कहा कि वो खुशनसीब बाप हैं जिसकी जिंदगी उसकी बेटी ने बदल दी है। आज उन्हें जो कुछ भी मिल रहा है उनकी बेटी द्वारा दिया गया तोहफा है।
बहुत अच्छा लगा। और पहले तो मेरे पास एक खिलाड़ी था, अब दो खिलाड़ी है और
दामाद भी,
बेटी दामाद दोनों हैं, तो उससे भरोसा हमको हो गया कि कुछ ना कुछ जरूर लाएंगे वो लोग,
यानी ये तो बहुत अच्छा ये है कि कुछ न कुछ तो आएगा।
कुछ ना कुछ जरूर लाएंगे।
jharkhand की बेटियां, देश की बेटियां आर्चरी के क्षेत्र में एक उपलब्धि हासिल की है। दीपिका जैसे खिलाड़ी ने एक दिन में 2 गोल्ड मेडल हासिल किया है। महिला टीम ने मेक्सिको को हराकर गोल्ड मेडल हासिल किया। ऐसे उपलब्धियों से न केवल jharkhand बल्कि देश का गौरव बढ़ता है। और आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के तरफ से मैं पूरे देशवासियों का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ।
jharkhand की सरजमी से निकलने वाले हीरे जवाहरात नुमा खिलाड़ी सारे देश को गर्व से झूमने का मौका देते हैं। सरकार द्वारा संचालित सीसीएल स्पोर्ट्स एकेडमी भी अपने आप में खेल और खिलाड़ियों के प्रमोशन के लिए जी तोड़ कोशिश कर रहा है। आगे कामयाब लोगों का मैदान बाकी है और भी ऐसे स्वर्णिम सप्ताह आते रहेंगे। ranchi से news11 Bharat के लिए शहनवाज अख्तर की रिपोर्ट।
और सीधा रुख करेंगे अपने सहयोगी प्रभात का, जो जमशेदपुर से हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। प्रभात, गुजरा सप्ताह झारखंड में स्वर्णिम सप्ताह के तौर पर याद किया जाएगा। देखिए, कोरोना ने जिस तरह से कहर बरपाया झारखंड में, लेकिन अब जो है झारखंड की बेटियों ने गोल्ड मेडल की झड़ी लगा दी है। प्रभात
अब बिल्कुल जिशान, देखिए जिस तरीके से झारखंड की बेटियों ने गोल्ड की झड़ी लगा दी है, पूरे देश के साथ साथ झारखंड और पूरे जमशेदपुर को भी गर्व है, क्योंकि तीन तीन बेटियां ने गोल्ड पर बाजी मारा है। और सबसे ज्यादा तो खुशी की बात तब है कि जब ओलंपिक का भी टिकट मिल गया है, दीपिका को ओलंपिक का भी टिकट मिल गया है और दीपिका ने तीन तीन गोल्ड में हैट्रिक की है।
जी। हम्म
पहले मिक्स में गोल्ड लाया, उसके बाद फिर अपने पति के साथ खेलते हुए गोल्ड लाया और सिंगल में भी गोल्ड लाया। तो समझा जा सकता है कि तीन तीन गोल्ड लाई और झारखंड की बेटियां है।
हम्म
मैं ये बात बताना चाहता हूं जिशान कि ये जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का ये आपको गेट दिखाना चाहता हूं, दर्शकों को देख सकते हैं। यही जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से चाहे वो दीपिका की बात कहे या कोमलिका की बात करे या अंकिता भगत की बात करे, तीनों की अगर आर्चरी की शुरुआत बोला जाए तो यही टाटा आर्चरी एकेडमी से हुई थी। और शुरुआती दिनों में दीपिका का बोलिए, कोमलिका या अंकिता और या अंतानु दास जो दीपिका के पति है, उनका भी करियर यहीं से स्टार्ट हुआ था।
हम्म
यहीं से उन्होंने तीरंदाजी सीखी थी और यहाँ से निकलकर उन लोगों ने विश्व के पटल पर, मानचित्र पर अपना परचम लहराया। देश के साथ साथ झारखंड और जमशेदपुर का भी नाम रोशन किया है। जिस तरीके से पिछले दिनों ओलंपिक का जो टिकट नहीं मिल पाया था, इस पिछले सप्ताह जो चूक गए थे लोग, लेकिन कहीं ना कहीं कल गोल्ड लाकर अपनी इरादा को पक्के कर दिए है।
हम्म
और कम से कम ये तो हुआ कि दीपिका को गोल्ड मिलने से साथ ही साथ वो ओलंपिक का भी टिकट फिक्स कर लिए।
हम्म
पिछले दिनों जो स्पर्धा हुआ था, रिकर्व स्पर्धा हुआ था, उसमें इंडियन टीम हार गई थी, लेकिन कहीं ना कहीं कल का दिन पूरे देश के लिए, पूरे झारखंड के लिए स्वर्णिम रहा, क्योंकि इतने सारे एक साथ गोल्ड लाना, वो भी बेटियों ने।
हम्म हम्म
लोग बोलते हैं कि बेटियां बेटी से ज्यादा बेटे कामयाब होते, लेकिन यहाँ तो झारखंड में बेटियों ने ही नाम रोशन किया और बेटियां की किस तरीके से खेल रहा है, और वो भी पेरिस में जाकर, वर्ल्ड कप में जाकर, पेरिस दूसरे देश में जाकर, देखिए दूसरे देश में जाकर जब आर्चरी का खेल होता है तो बहुत सारे कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म
एक तो वहाँ का मौसम चेंज रहता है भारत के अनुसार, उससे पहले जाकर उन लोगों को वहाँ पर सेटअप होना पड़ता है, कुछ हवाएं चलती है, बहुत सारी दिक्कत होता है। लेकिन झारखंड की बेटियों ने नाम रोशन किया और कल का दिन तो इतिहास में लिखा जाएगा। जैसे जो अर्जुन मुंडा जी भी कह रहे थे कि बधाई दे रहे थे, झारखंड भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष है, साथ ही साथ झारखंड के भी जो तीरंदाज थे कल शाम के वक्त हमारे साथ थे, जो झारखंड कोच आर्चरी संघ के कोच थे धर्मेंद्र जी, वो भी यहाँ पे थे।
जी जी जी
हालांकि अगर ये कोरोना काल नहीं रहता जिशान तो यहाँ का माहौल कुछ और रहता, क्योंकि टाटा स्टील अपने खिलाड़ियों को, जो टाटा स्टील में खिलाड़ी खेलते हैं उनको बहुत प्रोत्साहित करता है और उनके लिए, उनकी मोटिवेशन के लिए बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम भी किए जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन कोरोना चल रहा है, चूंकि उसके चलते पूरे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंद है। हालांकि इसके पीछे आर्चरी के जो नए नए धनुर्धर है वो अभी भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को इजाजत नहीं है जाने के लिए।
जी
लेकिन हम ये कहेंगे कि झारखंड के लिए कल का दिन बहुत स्वर्णिम अक्षर में लिखाएगा, क्योंकि 3-3 गोल्ड एक साथ आया।
बिल्कुल।
जी जिशान।
तो आने वाले दिनों में ये स्वर्णिम अक्षर यहाँ की बेटियों के लिए मिसाल बनेंगे और निश्चित तौर पर स्पोर्ट्स में भी यहाँ की बेटियां, यहाँ के बेटे झारखंड का मान सम्मान बढ़ाते नजर आएंगे। हम सीधा रुख करते हैं अपने सहयोगी अंजनी का, वो भी हमारे साथ राजधानी ranchi से लाइव जुड़े हुए हैं। अंजनी, देखिए कोरोना का खतरा धीरे धीरे हम इससे फाइट कर रहे हैं, सरकार बेहतर डिसीजन झारखंड वासियों के हित में ले रहे हैं, लेकिन इसी बीच जो खुशी हम लोगों को यहाँ की बेटियों ने दिलाया अपने आप में वाकई काबिल तारीफ है। चाहे आप बात दीपिका कुमारी की करें, अंकिता भगत और कोमोलिका बारी की करें, जिन्होंने सोने की झड़ी लगा दी। अंजनी
देखिए जिशान, जिस तरह से कोरोना का संक्रमण का दौर चल रहा है और अभी समाप्त भी नहीं हुआ है, लेकिन उस कोरोना के संक्रमण काल में लगातार प्रैक्टिस करना और देश के लिए पदक लाने का संकल्प लेना ये बड़ी बात होती है।
जी।
और देखिए जब पदक मिला है तो भारत का मान सम्मान जो है पूरे विश्व में बढ़ गया है।
निश्चित तौर पर जी।
और झारखंड की बेटियों ने जो मान सम्मान बढ़ाया है और ये उन्होंने बताया है कि झारखंड की बेटियां जो है और कुछ भी पॉजिटिव वर्क कर सकती हैं, देश के लिए मेडल ला सकती हैं।
हम्म हम्म
और अब जो है दीपिका का अगला टारगेट है टोक्यो ओलंपिक। तो ये बहुत झारखंड के लिए, ranchi के लिए बहुत खुशी की बात है। पूरे भारत में लोग जो है खुशियां मना रहे हैं, तमाम जो लोग हैं बधाइयों का तांता लगा है।
हम्म बिल्कुल
और इसके साथ साथ एक बात ये भी है जिशान, जहां दीपिका झारखंड की बेटी, ranchi की बेटी ने मान बढ़ाया है, तो ranchi के दामाद जो हैं दीपिका के जो पति हैं उन्होंने भी मान बढ़ाया है।
जी
तो हम कह सकते हैं कि बेटी और दामाद की जो जोड़ी है कहीं ना कहीं झारखंड का तो मान बढ़ाया ही है और पूरे भारत के लिए बड़ा स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा जब भी तीरंदाजी की बात होगी।
जी।
तो हमें लगता है कि जिस तरह से प्रैक्टिस इन लोगों ने की थी और आत्मविश्वास से लबरेज ये लोग रहे हैं, और ये इसके बाद जब पदक मिलना, तो हमें लगता है कि ये झारखंड के लिए, वैसे लोगों के लिए प्रेरणा के स्रोत होंगे जो तीरंदाजी का लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं और जो विश्व स्तर पे, भारतीय राष्ट्रीय स्तर पे अपना नाम कमाना चाहते हैं, वहां तक जाना चाहते हैं।
जी। बिल्कुल
तो दीपिका एक रोल मॉडल होगी, कोमलिका रोल मॉडल होगी, अंकिता रोल मॉडल होगी।
जी
तो हमें लगता है कि जिस तरह से बेटियों ने मान बढ़ाया है, तो ये हमारे लिए, ranchi के लिए, भारत के लिए बहुत फख्र करने की बात है और हमें लगता है कि वो दिन भी अब दूर नहीं होगा जब हमें ये भी हम खबर दिखाएंगे कि टोक्यो ओलंपिक में भी इन लोगों ने पदक हासिल किया है।
जी जी
तो एक कड़ी मेहनत है और लगातार मेहनत करते रहना और ऐसे समय में मेहनत करना जब पूरे विश्व में एक अलग माहौल रहा, पूरे भारत में अलग माहौल रहा, तो आप ये समझिए कि वैसे समय में प्रैक्टिस करना और अपने को खेल से जोड़े रखना, ये बताता है कि मतलब मेडल लाने के लिए कितना मोटिवेटेड रहे होंगे।
जी बिल्कुल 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 जी
तो और इतना आसान भी नहीं है। <clears throat> विश्व स्तर पे जब प्रतियोगिताएं होती हैं तो इसमें बड़े बड़े धुरंधर भी रहते हैं और ऐसे धुरंधरों के बीच में अपनी प्रतिभा दिखाना और पदक लेकर आना ये बड़ी बात होती है।
जी जी
जीशान,
बिल्कुल। और jharkhand की अगर हम बात करते हैं अंजनी, तो देखिए पिछले दिनों सिमडेगा में जब कोरोना का खतरा कम था, वहां पर हॉकी सब जूनियर चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। तो वर्तमान सरकार जो है, हेमंत सरकार, वो कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स को बढ़ावा दे रही है और यही वजह है कि यहां से इतने टैलेंटेड खिलाड़ी निकल रहे हैं। रेसलिंग की देखिए बात हम करेंगे, चंचला कुमारी दंगल गर्ल, इसने भी नाम बनाया, jharkhand का नाम ऊंचा किया, देश का नाम ऊंचा किया। तो कहीं ना कहीं jharkhand में हॉकी एक तरफ हो गया, दूसरी तरफ तीरंदाजी, और अब रेसलिंग की बात की जाए तो चंचला कुमारी का नाम सामने आया है।
देखिए ये चंचला का जब नाम आया है तो ये एक हम कह सकते हैं कि ये jharkhand के लिए एक पहला अनुभव था कि चंचला एक छोटी सी बेटी है और मांझी की बेटी है और उसने अपने कड़ी मेहनत और कोच के प्रशिक्षण को प्राप्त करते हुए आप समझिए एक अलग प्रतियोगिता में विश्व स्तर की जो प्रतियोगिता है उस पर वो शामिल होगी।
जी
तो ये एक बड़ी बात होती है।
हम्म
जहां कुश्ती में नाम रोशन हो रहा है, वहीं हॉकी में जो है भारतीय टीम में 2 खिलाड़ी हमारे शामिल हुए हैं।
हम्म
तो ये हम कह सकते हैं कि खेल को लेकर jharkhand में तमाम सरकारें, हेमंत सरकार भी खेल को लेकर काफ़ी बढ़ावा देते रहे हैं और ऐसे खेल को लेकर तमाम सरकारों का जो सहयोग रहा है खिलाड़ियों के प्रति, उभरते खिलाड़ियों के प्रति, तो ये बड़ी बात होती है।
हम्म हम्म हम्म
आप समझिए कि दीपिका का जो बैकग्राउंड रहा है, आप समझिए कि पुअर बैकग्राउंड रहते हुए खेल को लेकर आगे एक निश्चित प्लानिंग करते हुए और सरकार के सहयोग से आगे बढ़ना, तो ये बताता है कि खेल को लेकर सरकारें संजीदा रही हैं।
हम्म हम्म हम्म
और मुख्यमंत्री hemant soren ने बधाई दी है, उन्होंने अपने शब्दों में कहा है jharkhand की बेटियों को जोहार।
जी
तो ये दो जो शब्द है कहीं ना कहीं उन्हें और प्रेरणा देंगे कि और पदक जो है वो हम हासिल करें।
हम्म
और इसके साथ साथ ये भी एक बड़ी बात होती है कि पूरे विश्व के स्तर में जब प्रतियोगिताएं होती हैं और जब पदक भारत हासिल करता है तो भारत का भी नाम जो है ग्लोबल लेवल में बढ़ जाता है।
बिल्कुल हम्म। जी
खेल के क्षेत्रों में एक नए लोकेशन में और लोग अब जानना भी चाहते हैं कि भारत में जब कोरोना का संक्रमण है और वैसे संक्रमण के बीच में पदक हासिल करना, मतलब कि प्रतिभा जो है कहीं ना कहीं इन लोगों में कूट कूट कर भरी है और अपनी प्रतिभा को निखारा है कोरोना के संक्रमण काल में।
जी। हम्म।
तो ये एक देखिए जहां पदक मिला है, ये भी एक उभरते खिलाड़ियों के लिए प्रेरणा है और ये भी एक प्रेरणादायक हम कह सकते हैं कि विपरीत परिस्थिति में अपने को कायम रखना, अपना मेहनत करना, ये तमाम लोगों के लिए एक सीख है।
बिल्कुल। जी। हम्म।
तो हमें लगता है कि जिस तरह से मेहनत की है और पदक हासिल हुआ है, तो आने वाले समय में और कई पदकों की जो है वो हमें लगता है कि वो सीरीज बढ़ेगी।
हम्म। जी
तो ये एक बड़ी बात होती है जीशान।
जी
और देखिए ranchi और रातू की बात करेंगे तो एक छोटा शहर है, बहुत बड़ा शहर नहीं है, भले धीरे धीरे तमाम चीजें बदल रही हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
देखिए इसी शहर से महेंद्र सिंह धोनी ने भी अपना नाम कमाया और भारत को वर्ल्ड कप का पदक दिलाया जो कि 28 सालों के बाद मिला था।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो कुल मिलाकर ये हम कह सकते हैं कि झारखंड के जो खिलाड़ी हैं, तमाम खेलों के जो खिलाड़ी हैं, उनमें प्रतिभा काफी है, बस उन्हें एक ट्रैक में लाने की जरूरत है, क्योंकि खेल के माध्यम से हम कह सकते हैं जरूरत।
हम्म। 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 बिल्कुल। उन्हें निखारने की जरूरत है, उन्हें शेप में लाने की जरूरत है। जी बिल्कुल बिल्कुल। आपने क्रिकेट की बात की है अंजनी, महेंद्र सिंह धोनी का नाम लिया, तो हम रुक करते हैं। प्रभात हमारे साथ जमशेदपुर से जुड़े हुए। प्रभात, देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम जमशेदपुर में है, ranchi में, और एक और तीसरा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बनाने की तैयारी कवायद चल रही है बोकारो में। मतलब कि राज्य झारखंड ऐसा पहला राज्य बनेगा जहां पर एक राज्य के अंदर तीन तीन इस तरह के आने वाले दिनों में इंटरनेशनल स्तर पर क्रिकेट स्टेडियम होंगे। तो जमशेदपुर में चूंकि सबसे पुराना क्रिकेट स्टेडियम वहां पर है, वहां पे स्पोर्ट्स को लेकर युवा किस तरह से सोचते हैं, किस तरह से आगे आते हैं, क्योंकि झारखंड को अगर हमें आगे बढ़ाना है स्पोर्ट्स के मामले में तो युवाओं में इस बात को लेकर एक ललक पैदा तो करना ही पड़ेगा कि युवा भी आगे आए और ज्यादा से ज्यादा वो स्पोर्ट्स में हिस्सा ले।
बिल्कुल जिशान, देखिए पहले ये बोला जाता था कि खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। तो ये कहावत आज के समय में उल्टा पड़ रहा है, क्योंकि आज के समय अगर हम कहें कि खेल की दुनिया में एक से एक बढ़कर नाम आ रहे हैं, चाहे वो झारखंड की बात करें या पूरे देश स्तर पर बात करें।
हम्म।
अगर हम झारखंड की बात करते हैं तो अपने से झारखंड से महेंद्र सिंह धोनी, सौरभ तिवारी, नदीम सरवन, ऐसे कई ऐसे खिलाड़ी है क्रिकेट में जो अपना परचम लहराया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी।
और आपने कहा कि जो किनन स्टेडियम है मेरे बगल में है, वो जो किनन स्टेडियम है, यहाँ से कई क्रिकेटर निकले हैं।
नदीम साहब जी। जी।
धोनी की शुरुआती अगर कहें तो यहीं से क्रिकेट इंटरनेशनल की शुरुआती की थी, जो रणजी ट्रॉफी मैच खेल रहे थे यहीं स्टेडियम से खेला था। चाहे वो सौरभ तिवारी की बात करें या नदीम की बात करें या अन्य खिलाड़ियों की बात करें और या फिर अन्य खेलों की हम बात करें।
हम्म हम्म
जमशेदपुर में कहा जाए तो ये JRD sports complex Tata steel जो स्पोर्ट्स को बहुत ज़्यादा बढ़ावा देती है।
हम्म
यही वजह है कि टाटा स्टील ने कई वर्ष पहले ही ये जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को तैयार किया था। इसमें सिंथेटिक ट्रैक है, एथलीट के लिए है, बॉक्सिंग के लिए है, स्विमिंग के लिए, हर एक चीज के लिए एक अलग अलग सेंटर बनाया है।
हम्म
और आर्चरी का खासकर यह सेंटर ये है, और आर्चरी का जो भी कैंप लगता है, इंडियन कैंप बोले या फिर नेशनल कैंप बोले, तो यहाँ कैंप लगाया जाता है, चूंकि यहाँ सुविधाएं उस तरीके से दी जाती है टाटा स्टील के द्वारा और अच्छे अच्छे खेलों का आयोजन हुआ है।
हम्म हम्म
और यहीं से ये खिलाड़ी निकलकर आज विश्व में अपना परचम लहरा रहे हैं, चाहे वो दीपिका की बात करें, अंतनु की बात करें या फिर कोमलिका की बात करें।
जी।
और ऐसे अभी कई नए नए खिलाड़ी जो है यहाँ जेआरडी के जो आर्चरी ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ ट्रेनिंग कर रहे हैं।
हम्म
और कई ऐसे कोच है जो इन्होंने तराशा है इन खिलाड़ियों को, चाहे वो पूर्णिमा की बात करें या धर्मेंद्र की बात करें या फिर हरिंदर की बात करें, इन कोचों ने इन खिलाड़ियों को तराशा और आज आप देखिए विश्व में जाकर पूरे देश का नाम रोशन करे, साथ साथ झारखंड का भी नाम रोशन किया।
हम्म
तो जेआरडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में जो खेल को लेकर टाटा स्टील बोले या सरकार भी काफी बढ़ावा दे रही है।
हम्म
अगर अभी हम देखें तो जैसे आपने बताया कि कुश्ती के क्षेत्र में हो या फिर बॉक्सिंग के क्षेत्र में, हॉकी के क्षेत्र में अपने दो दो खिलाड़ी भारत का प्रतिनिधित्व कर रही है और खासकर बेटियां, तो ये बहुत गर्व की बात है।
हम्म हम्म हम्म
पहले ये कहा जाता था कि जो मैं पहले भी कहावत बता कि लड़कों को खेल पे ज्यादा बढ़ावा दिया जाता था, लेकिन अब लड़कियां भी बाजी मार रही है और वैसे बाजियां मार रही है कि देश क्या पूरी दुनिया में अपना परचम लहरा रही है।
हाँ। हम्म हम्म बिल्कुल।
जो कल आपने देखा किस तरीके से वर्ल्ड कप में, आर्चरी के वर्ल्ड कप में 3-3 गोल्ड लाना और सिंगल अकेले दीपिका 3-3 हैट्रिक गोल्ड लेकर आई है, तो समझा सकता है कितनी मेहनत की होगी इस वहां तक पहुंचने के लिए।
जी जी। हम्म
और अब तो ये श्योर हो गया है कि ओलंपिक का जो टिकट पक्का हो गया और कहीं ना वहां भी एक ना एक पदक जरूर आएगा। लेकिन ये देश के कयास लगा रहा है, जो खिलाड़ी है वो कयास लगा रहा है कि ओलंपिक में भी गोल्ड मेडल लेकर आए दीपिका, और जैसे इससे पहले देश का नाम रोशन किया था, राज्य का नाम रोशन किया था, वैसे ओलंपिक में भी नाम रोशन करेगी।
बिल्कुल।
निश्चित है कि जब जमशेदपुर को एक तरह से आर्थिक राजधानी भी बोला जाता है और खेल की राजधानी भी बोला जाता है, क्योंकि टाटा स्टील, मैं पहले बताया, टाटा स्टील बहुत बढ़ावा देती है खेल को, चाहे वो कोई भी खेल हो, उसको लेकर जेडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाया गया था।
हम्म जी जी।
और ऐसे और अभी निश्चित है जी, जब कोमलिका, अंकिता बारी जब जमशेदपुर पहुंचेगी यहाँ पर ट्रेनिंग सेंटर में, तो निश्चित है उनका स्वागत भी किया जाएगा, क्योंकि देखा गया कई ऐसे मेडल जीत के आने के बाद टाटा स्टील हो चाहे जिला प्रशासन के द्वारा उनको सम्मानित किया जाए, उससे सम्मानित से क्या उनका मोटिवेशन बढ़ता, उनका हौसला बढ़ता और आगे और अच्छे करने की ललक रह जाती है कि हमें और अच्छा करना है, चूंकि झारखंड की बेटियां हैं, नाम रोशन किया है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो ये हम कहें कि अगर खेल राजधानी भी जमशेदपुर को कहा जाता है और सबसे पहला अगर क्रिकेट का स्टेडियम बोलेंगे तो जमशेदपुर में ही था, और एथलीट की स्टेडियम भी बोला जाए तो जेआरडी को तैयार किया गया था और इसमें सारी सुविधा है।
बिल्कुल। प्रभात जी जी प्रभात, इन होनहार बेटियों की चर्चा हम आगे भी करेंगे।
निश्चित है आने वाले दिनों में और भी एक से एक खिलाड़ी मिलेंगे। और
अंजनी, मन की बात में प्रधानमंत्री मोदी ने नरेंद्र मोदी ने कल दीपिका कुमारी की तारीफ की थी कि कैसे विपरीत परिस्थितियों में ये बेटियां कमाल कर जाती हैं, देश का नाम रोशन कर जाती हैं। अंजनी।
हाँ देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात में दीपिका की काफ़ी तारीफ की थी। तो हमें लगता है कि पूरे भारत की जो नज़र है और दीपिका पे थी कि दीपिका जो है वो पदक लेकर आएगी। और यह देखिए, ऐसे समय में प्रधानमंत्री का याद करना दीपिका को कहीं ना कहीं मनोबल को बढ़ाता है। तो एक बड़ी बात होती है कि प्रधानमंत्री दीपिका को याद कर रहे हैं, खिलाड़ियों को याद कर रहे हैं, ranchi को याद किया जा रहा है। तो इनसे देखिए होता ही है कि एक तो जो खिलाड़ी हैं दीपिका, उनको भी मतलब उनका आत्मबल बढ़ता है, परिवार के लोगों का आत्मबल बढ़ता है और वैसे खिलाड़ियों का भी आत्मबल बढ़ता है जो अभी इस क्षेत्र में आगे अपनी मंजिल को तय करना चाहते हैं, आगे देश का प्रतिनिधित्व करना चाहते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हमें लगता है कि ऐसे परिस्थिति में प्रधानमंत्री ने दीपिका को याद किया, बधाई दी, तो हमें लगता है कि एक बड़ी बात होती है। और ऐसे समय में jharkhand का भी नाम आता है और बेटियों की वजह से jharkhand का नाम रोशन हो, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। तो ये हम कह सकते हैं कि ये jharkhand के लिए, ranchi के लिए बड़ा गर्व करने का समय है।
बिल्कुल।
लेकिन यहाँ jharkhand में यदि हम खेल की बात करते हैं जीशान, तो ये आज की बात नहीं है।
जी। हाँ।
आप देखिए 1928 ईस्वी में ये ओलंपिक में पदक लाने वाले हमारे हॉकी के खिलाड़ी जयपाल सिंह मुंडा थे। अब समझिए, ब्रिटिश शासन काल में अपना देश का प्रतिनिधित्व करना, तो यहाँ के मिट्टी में जो खेल के प्रति एक उत्साह है, यहाँ के मिट्टी में खेल बसा है, तो यही वजह है कि जहाँ खिलाड़ियों को सही मार्गदर्शन मिलता है और विपरीत परिस्थिति में भी आगे निकलते हैं।
बिल्कुल।
तो ये यहाँ की मिट्टी की एक बहुत, हम कह सकते हैं कि बहुत शक्ति है। और पूरे jharkhand में ranchi की बात करें, और जमशेदपुर भी एक स्पोर्ट्स को लेकर एक बड़ा हब है, ranchi भी एक बड़ा हब है और आने वाले समय में बोकारो भी एक बड़ा हब बन रहा है। तो कुल मिलाकर ये हम जरूर कह सकते हैं कि खेल को लेकर के jharkhand के हर जिले में अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं।
बिल्कुल।
बस खेल विभाग और सरकार की नजरें जो है ऐसे खिलाड़ियों पे रहती है तो वो खिलाड़ी आगे बढ़ते हैं। तो ये बड़ी बात है। और हम जरूर कह सकते हैं कि ऐसे समय में पूरे देश की नज़र, पूरे विश्व की नज़र जो है jharkhand पे है। तो एक बड़ी बात है, अच्छी बात है और उभरते खिलाड़ियों के लिए प्रेरणादायक है दीपिका के द्वारा जीते गए मेडल। तो ये हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में और भी मेडल जो है दीपिका हासिल करेगी।
जी बिल्कुल।
और तमाम लोग, पूरे झारखंड वासियों की दुआएं हैं कि टोक्यो से भी, जो टोक्यो में ओलंपिक होना है उस पे भी स्वर्ण पदक लेकर आए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उसके बाद का जो दृश्य होगा वो हम अभी आकलन नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
पूरी ranchi, पूरा झारखंड, पूरा भारत जो है उनके स्वागत के लिए तैयार रहेगा।
बिल्कुल। तो हम उम्मीद करते हैं कि टोक्यो में होने वाले ओलंपिक में झारखंड की बेटियां और भी गोल्ड जीते और भी झारखंड का मान सम्मान बढ़ाए, देश का मान सम्मान बढ़ाए। देखिए, सीमित संसाधनों में यहाँ पर लिमिटेड जो सोर्सेज है उसकी मदद से यहाँ की जो बेटियां हैं, आप अगर कुछ सालों पहले जाएंगे किस तरह से ये हॉकी खेलती थी, किस तरह से इन्होंने अपने स्पोर्ट्स की शुरुआत की थी, बहुत ज़्यादा इन्हें संसाधन मुहैया नहीं कराए गए थे, चाहे आप बात इनके परिवार की तरफ से करें या फिर सरकार की आप बात करें, कुछ सालों पहले की हम बात कर रहे हैं। लेकिन अब क्या है कि ये देखने को मिल रहा है कि जैसे यहां की बेटियां आगे बढ़ रही हैं, गोल्ड हासिल कर रही हैं, सरकार की भी नजर है, केंद्र सरकार की भी नजर है, तो ये बात तो साबित होता है कि झारखंड में टैलेंट की कमी बिल्कुल भी नहीं है और झारखंड की बेटियां इस लायक है कि झारखंड का ही नहीं पूरे देश का नाम रोशन वो कर सकती हैं। जरूरत है आने वाले समय में यहाँ जो टैलेंटेड इस तरह की बेटियां हैं, बेटे हैं, लड़के हैं, उन्हें और भी संसाधन मुहैया कराई जाए, प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाए, जिससे कि वो आगे बढ़े और देश का नाम रोशन करे। बहुत बहुत शुक्रिया प्रभात जमशेदपुर से हमारे साथ लाइव जुड़ने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया अंजनी राजधानी ranchi से हमारे साथ जुड़ने के लिए।